कोलगेट से बनी इस क्रीम को सिर्फ पाँच मिनट के लिए स्किन पे लगाया था और सच में बालों को जड़ से ही साफ कर दिया है। मार्केट वाला क्रीम भी इसके आगे फेल हो गया। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। कोलगेट का यूज करके घर पे आप दो से तीन मिनट में अनवांटेड हेयर्स, फेशियल हेयर को साफ कर सकती हैं। इसे लगाकर अपर लिप्स के बाल को क्लीन करेंगी, सालों तक बालों की ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं होगी। वैसे तो बहुत सारा वीडियो मैं इस टॉपिक पे शेयर कर चुकी हूँ और कोलगेट पे जब भी रेमेडी आप लोग के साथ शेयर करती हूँ आप लोग को बहुत पसंद आता है। और जितनी भी होम रेमेडी कोलगेट पे है सब एक से बढ़ के एक है, लेकिन उससे कई गुना अच्छा रिजल्ट आज का होम रेमेडी देने वाला है। इंस्टेंट आपको रिजल्ट देगा। तो इस रेमेडी को किस तरीके से तैयार करना है, इस क्रीम को हमें किस तरीके से बनाना है, हेयर रिमूवल क्रीम है, बिल्कुल नेचुरल है, आप इसे अपने फेस पे लगा सकती हैं। हाथ पैर के बाल को हटाना चाहती हैं तो वहाँ पे भी लगा सकती हैं। तो इसे बनाने के लिए जो इसकी मेन इंग्रेडिएंट है फ्रेंड वो है कोलगेट। तो आप लोग देख सकते हैं कि हम यहाँ पे वाइट वाला कोलगेट लिए हैं और एक चम्मच भर के कोलगेट का पेस्ट हम यहाँ पे एक बाउल में ले रहे हैं। अगर आप इसे ज़्यादा बनाना चाहती हैं तो फिर इसकी क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा, क्योंकि बालों की ग्रोथ के हिसाब से इसकी क्वांटिटी आपको कम या ज़्यादा करना पड़ेगा। अगर बालों की ग्रोथ बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा बाल है, स्किन काला दिख रहा है, तो इसकी क्वांटिटी आप थोड़ा सा ज़्यादा कर लीजिएगा। जो भी इंग्रेडिएंट हम ले रहे हैं सभी का क्वांटिटी आपको थोड़ा ज़्यादा करके लेना है। इसमें जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जाने वाला है फ्रेंड वो है नींबू का रस। मैं यहाँ पे पाँच बूंद नींबू का रस ली थी, मतलब ज़्यादा नहीं, सिर्फ चार से पाँच बूंद ही हमें इसमें नींबू का रस डालना है। ठीक है जी। नींबू में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होता है और ये फेशियल हेयर को खींच के निकालता है। जो बालों के जड़ होता है ना उसे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट करता है। वैसे ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होने के नाते बालों के जड़ को बहुत ज़्यादा कमज़ोर कर देता है। तो हम यहाँ पे नींबू का रस लिए हैं चार से पाँच बूंद। ठीक है जी। अब यहाँ तक आपको कंफर्म हो गया होगा। अब इसमें हम जो ऐड कर रहे हैं फ्रेंड, आधा स्पून से ही कम बेकिंग सोडा। बेकिंग पाउडर मत लीजिएगा, सोडा के नाम से बहुत जगह पे इसे जाना जाता है, तो मीठा सोडा ही लीजिएगा, बेकिंग सोडा भूल के भी मत लीजिएगा, नहीं तो फायदे के बदले वो नुकसान भी कर सकता है। बेकिंग सोडा हम अपने स्किन पे लगा सकते हैं, ये बिल्कुल भी नुकसान नहीं करता है और ख़ास करके अनचाहे बालों को तो ये जड़ से ही क्लीन कर देता है। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा बेकिंग सोडा लिए थे, मतलब ज़्यादा नहीं, बहुत कम ही लेना है और लेकर इसे मिक्स कर लेना है। जैसे ही हम इसे मिक्स करेंगे एक्टिवेट होने लगेगा, क्योंकि इसमें नींबू का रस है तो थोड़ा सा फूलने लगेगा। ठीक है जी। अब इसमें जो जाएगा फ्रेंड, एक चम्मच भर के हम यहाँ पे लिए हैं शहद। शहद की हालत आप लोग देख सकते हैं, ये शहद ही है। बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये शहद नहीं है, तो जी ये शहद है। इतना ज़्यादा ठंड पड़ रहा था कि ये जम गया है, इसका हालत थोड़ा सा ख़राब हो गया है, तो ये शहद ही है। ठीक है जी। तो हम यहाँ पे एक चम्मच भर के लिए हैं शहद। इस वीडियो में आप लोग को दो दो होम रेमेडी देखने को मिलेगा, जो कि बालों को क्लीन करने के बाद उसे आपको लगाना है उस टोनर को।
उसे भी बनाना बहुत आसान है। अगर उसे लगाना शुरू करेंगी तो बालों की ग्रोथ पूरी तरह से ख़त्म ही हो जाएगी, ना के बराबर आपके स्किन पे बाल आएगा। तो उस टोनर के बारे में भी जान लीजिएगा कि कैसे बनाना है। सिर्फ रेमेडी बनाने का तरीका आप लोगों को पता चल जाएगा, टोनर बनाने का तरीका नहीं पता चलेगा तो फिर बालों की ग्रोथ है दोबारा से आ सकती है। एक एक स्टेप, एक एक जानकारी आप लोग को देने वाली हूँ, डीपली जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो बस थोड़ा सा टाइम निकाल करके अपने स्किन के लिए इस वीडियो को देख लीजिए और जो स्टेप बताया जा रहा है सेम उसे फॉलो करिए, ठीक है जी। अगर आपके स्किन को शहद नहीं सूट करता है तो इस केस में आप उसे स्किप कर दीजिएगा। इसके जगह पे आप थोड़ा सा चीनी भी ले सकती हैं, चीनी का पाउडर। वैसे शहद भी चिपचिपा होता है और जो चीनी होता है वो भी काफ़ी ज़्यादा चिपचिपा होता है। तो जो हेयर रिमूवल क्रीम था अभी वो बन के तैयार हो गया है, उसे रख दिए हैं हम साइड में। और टोनर हमें किस तरीके से बनाना है, टोनर बनाने के लिए हम यहाँ पे लिए हैं फिटकरी। इस टोनर को बनाने के लिए फिटकरी का यूज हमें करना है और इसका पाउडर अच्छे से बना लेना है। बनाने के बाद अगर आपके पास स्प्रे वाला बोतल ना हो तो आप कटोरी में भी इस सोल्यूशन को तैयार कर सकती हैं, ठीक है जी। सेम प्रोसेस रहेगा, बस आप या तो बोतल में तैयार कर सकती हैं या तो किसी बाउल में बना करके रख सकती हैं, सेम ही प्रोसेस रहेगा। इस सॉल्यूशन को आपको लगाना बहुत ज़रूरी है। बालों को क्लीन करने के बाद इसे आपको ज़रूर लगाना है, जो बालों के ग्रोथ को स्टॉप करेगा। तो इस बॉटल में हम ऐड किए हैं सात से आठ स्पून गुलाब जल, ठीक है जी। गुलाब जल की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा लीजिएगा। इसे बनाकर आप रख भी सकती हैं, ऐसे ही आप अपने फेस पे इसे लगाएंगी तो काम करेगा। इसमें हम वन स्पून ऐड किए हैं जो फिटकरी का पाउडर था ना, जिसका पाउडर हम बना करके रखे थे, उसका पाउडर हम यहाँ पे लिए हैं एक चम्मच भर के, इसमें डाल देना है। और डालकर इसका जो ढक्कन है बंद करके अच्छे से सेक करना है ताकि जो इसमें फिटकरी है वो अच्छे से घुल जाए, गुलाब जल में मिक्स हो जाए। जब हम इस तरीके से उसे मिक्स करते हैं तो हल्का सा वो गाज देने लगता है, तो मिक्स कर लीजिएगा। मिक्स करने के बाद इसे आपको रख लेना है, ठीक है जी। और जब भी आप अनचाहे बालों को साफ करती हैं, या तो घर पे या तो पार्लर में जाकर, इस पानी को आपको ज़रूर लगाना है। ये बालों के ग्रोथ को पूरी तरह से ख़त्म कर देगा। तो जैसे कि दोनों के बारे में आपको जानकारी मिल गई। अब इसे लगाना कैसे है, लगाने का प्रोसेस भी आप लोग देख लीजिए, क्योंकि आप लोग जल्दबाजी तो करते ही हैं, वीडियो पूरा नहीं देखते हैं, स्किप कर करके देखते हैं, जिसके वजह से आप लोग खुद परेशान होते हैं। कुछ भी लगाते हैं वो काम नहीं करता है। तो रीज़न यही है, पूरी जानकारी लेकर आप लोग नहीं जाते हैं। तो अभी इसे लगाने से पहले जहाँ पे आप इसे लगाना चाहती हैं उस एरिया को अच्छे से आप क्लीन कर लीजिएगा, ठीक है। स्किन क्लीन रहेगा तभी ये काम करने वाला है। तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि हल्का फुल्का बालों की ग्रोथ है, जो कि काफ़ी ज़्यादा काला दिख रहा है। तो ज़्यादा नहीं है, हल्का फुल्का इक्का दुक्का बाल कहीं कहीं है, लेकिन वही थोड़ा सा बड़ा हो गया है। तो हम इस क्रीम को इसी एरिया पे लगाने वाले हैं। लगाकर आप लोग को वीडियो में रिजल्ट भी दिखाऊंगी, तो कहीं जाइएगा मत, बने रहिएगा।
अगर आपका स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है या तो हमेशा आप पार्लर नहीं जाना चाहती हैं, घर पे कुछ ऐसा सोल्यूशन खोज रही हैं जो अनवांटेड हेयर्स को क्लीन कर दे, अपर लिप्स के बाल को हमेशा के लिए हटा दे, तो आज का ये होम रेमेडी आपके बड़े काम आ सकता है। अगर इसके बारे में आप पूरी जानकारी ले ली हैं तो इसे बनाकर लगाइएगा ज़रूर। आपको परेशान नहीं होना है कि बेकिंग सोडा हमारे स्किन को नुकसान करेगा। जी नहीं, उसकी क्वांटिटी कम करके रखेंगी तो नुकसान नहीं करेगा, पर क्वांटिटी ज़्यादा कर लेंगी तो हो सकता है कि स्किन थोड़ा सा रेड हो जाए। पर अगर आपको थोड़ा सा डाउट लगता है तो इस रेमेडी को आप अपने हाथ पैर पे भी यूज कर सकती हैं। कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि आपको फेस पे ही लगाना है, हाथ पैर पे लगा के देखिए, क्योंकि हम महिलाओं के हाथ पैर पे भी काफ़ी ज़्यादा बालों की ग्रोथ होती है जो कि स्किन काला दिखने लगता है। तो इस क्रीम को हम लगा लिए हैं अच्छे से और लगा करके थोड़ा सा मोटा लेयर में ही लगाए हैं, लगा कर हम छोड़े थे 10 मिनट के लिए। तो इसे क्लीन करने के लिए हम लिए हैं कॉटन का कपड़ा, आप लोग देख सकते हैं, और इसे हमें थोड़ा सा गीला कर लेना है, ठीक है। गीला करेंगे तो आराम से जो पैक है वो निकल जाएगा, क्योंकि ये स्किन पे थोड़ा सा सूख गया है। और आप लोग रिजल्ट देख सकते हैं। ओ माय गॉड, सच में काम कर रहा है, जितना भी हेयर्स था सारा निकल गया है। क्योंकि मैं इस तरह का घरेलू रेमेडी यूज करती रहती हूँ तो हल्का फुल्का बालों की ग्रोथ इक्का दुक्का आ जाती है। तो जितना भी बाल था वो सारा क्लीन हो गया है और थोड़ा बहुत स्किन रेड हो गया है, पर आपको परेशान नहीं है। बर्फ़ लगाएंगे तो ठीक हो जाएगा, या तो ऐसे भी आप छोड़ देंगे तो नॉर्मल हो जाएगा, बिल्कुल भी आपको पता नहीं चलेगा। तो अभी हम इसे अच्छे से क्लीन कर ले रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। बहुत सारे लोगों को यकीन नहीं होता है, उनको ऐसा लगता है कि जो नेचुरल चीज़ें होता है काम नहीं करता है। तो आप यूज किए हैं नहीं किए हैं ना, लगाइए, नहीं रिजल्ट मिलता है उसके बाद कमेंट करके बताइएगा कि नहीं काम किया। पर आप लोग सिर्फ वीडियो देखकर जज कर लेते हैं कि ये काम नहीं करे, तो ऐसा कमेंट आप लोग ना किया करें। एक बार में आप वीडियो देखकर जज नहीं कर सकते कि ये काम नहीं करता है। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, इस क्रीम को लगाने के बाद हम स्किन को अच्छे से क्लीन कर लिए हैं पानी से, और ये जो टोनर था इसे लेकर अच्छे से स्प्रे करना है ताकि वो स्किन के अंदर जाए, जो पोर्स ओपन हुआ है पोर्स के अंदर जाए तो बालों की ग्रोथ पूरी तरह से ख़त्म कर दे, ठीक है। तो इसे लगाइएगा ज़रूर। अगर आपके पास ये बोतल नहीं है तो फिर आप कॉटन की सहायता से टैप कर करके लगा सकती हैं। परेशान मत होइएगा कि मेरे पास ये बोतल नहीं है, जी आप कॉटन की सहायता से भी लगा सकती हैं या तो उंगली की सहायता से भी आप लगा सकती हैं, परेशान मत होइएगा। अब इस टोनर को आप फेंकिएगा मत, इसे आप रख लीजिएगा। और जब भी अनवांटेड हेयर्स को क्लीन करती हैं या तो फेशियल हेयर को इस टोनर को ज़रूर स्प्रे करिएगा। ऐसे ही आप इसे अपने फेस पे लगा सकती हैं, नुकसान नहीं करेगा। वैसे फिटकरी हमारी स्किन को नुकसान नहीं करता है, एंटी एजिंग पे भी वो काम करता है। ये थोड़ा सा क्रीम बच गया है तो इसे रखिएगा मत, फेंक दीजिएगा, क्योंकि इसमें जो हम बेकिंग सोडा डाले हैं उसका असर ख़त्म हो जाएगा। आप रखेंगी तो दोबारा से वो काम नहीं करेगा, तो फिर रखिएगा ही मत, उतना ही बनाइएगा कि एक बार में ख़त्म हो जाए।
I hope आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं हुए और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।